हेलो बाइज इस इस मी अंकुर उपाथिया वेल्टम तो आपको आपको औरेडी कहीं ना कहीं पता होगा बट मैं आपको कुछ इंट्रेस्टिंग चीजा बताना चाहूंगा तो आपको और बड़ा जटका देखने को मिलेगा साधे पांसो पॉइंट की गिरावट चलेगी कौन से स्टॉक्स को खरीदना चाहिए सबकी पॉर्टफोलियो माइनस में क्या स्टॉक्स से निकल जाए क्या नीचे में दुबारा एड कर लेंगे ये सारे सवाल हर एक बंदे के दिमाग में चल रहे हैं देखिए निफ्टी ने आज की सेशन में 15,650 ब्रेक करा एंड निफ्टी चल दिया पंदरा दोस्तों की तरफ मैंने सुभा ही शियर कर दिया था आप सभी के साथ अरूं 15,580 के करीब निफ्टी ट्रेकर दिया पंदरा चारसो बीस पर आचुकि हमारी है, उनकी तो हो ही रही है, क्योंकि उनकी तो फुद की परिशानी लेकिन पिटाई हमारी ही हो रही है, क्यूंकि हम फॉलो करते हैं, हम अमर्जिंग मार्केट है, टो मेरे इसाब से आप सबी को जो क्या करना चाहिए इन लेवल्स पे केवल अपनी प्रटफोलियो को करना चाहिए किया आपके स्टॉक सही है किया आपके स्टॉक लार्ज केप फंडामेंटली स्टॉंग है डैट फिरी काउंटर से मेरे इसाब से अगर यह सब चीजें आपके शेर में और थर्टी परसेंट और 25-35 परसेंट के आउंड तो आपको डरने या फिर घवन आने की ज मार्केट क्यों गिर रही है इसका जवाब देने की कोशिश करता हूं मैं अमेरिका की वजह से अमेरिका की वजह से क्यों इन्फलेशन मेहंगाई है यह मैं देखिए कल रात 12 वजह एक्जक्ली में जग रहा था मैं फैड मीटिंग के कमेंटरी की इंतिजार में था कि हाँ कि ऐसे क्या होता है तो वहाँ 75 बेसिस पॉइंट का रेट हाइग करा गया एंड सिक्स थर्टी थाउजन सिकंद्रेट फिफ्टी पे मार्केट कर रही थी पॉजिटिव यह शार्प गिरावट आई एंड आपको एग्जक्ली 30,425 तक मार्केट गिरी 200 गिरी एक जटके में उसके बाद एक bounce back आया फिर दुबारा गेली एंड फिर mess हो गया क्योंकि मैंने देखा कि मार्केट में सब खराब हो गया बाई मार्केट को अनुमान जो था वो 50 बेसिस पॉइंट से रेट हाइग होगा इसका था उसके सामने 75 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिये तो काफी ब उपर बंद हुए डाउ फ्यूचर 200 बांट अब ट्रेड कर रहा है मैं मैं समझ नहीं बारा क्या हो रहा है इसलिए मैंने सुबा एकदम वीडियो बनाई और आप सबी से का यह मेरे समझ से बाहर है जो हुआ है और मुझे यहां पर बाइंग नहीं करनी मुझे समझ नहीं आ करेंशन के कही ना कहीं संकेत है आज हम लोग 500 उपर खुले अभी 200-300 नीचे ट्रेड कर रहे हैं अमेरिका के बाजार में डाउ फ्यूजर सुबा 200 अब थे अभी साड़े 500 यानि की 800 की करेक्शन हो गई है मेरे असाब से यह सारी अब मेरे को पता है क्या लग रहा है मेरे को यह स्टार्ट काई अब होने का नाम लेने वाली है क्या हूं कि यह होई हमारी पैनिक सैलिंग क्या और भी 1500 तक आदे वापस भूं जाते थे बड़ी प्रोब्लम आई आज एंड क्या आपको स्टॉक्स से निकल जाना चाहिए इसके बारे मात करता हूं तो मैंने आपसस्ट कि इस टॉक अगर आपके बहत्रीन है फंडामेंटली तो निश्चिंत रहिए लेकिन इस टॉक में प्रॉब्लम है तो उसे मैनेज करिए कॉंटिटी काम पर सकते हैं या फिर उसे बेच के और इंवेस्ट कर सकते हैं क्योंकि इस टाइम तो सभी अच्छी मिल लग रहे हैं इंसेक्स भी देड़ परसेंट डाउन एंड बैंक निफ्टी भी देड़ परसेंट डाउन एडवांस यह तूंड्रेड है बस दोस्तो शेयर पोजेट हैं उसके सामने 1675 शेयर नेगेटिव ट्रेड कर रहे हैं कहां से आ रहे हैं गिरावट मेटल इंडेक्स साढ़े तीम रियलिटी इंडेक्स हाई परसेंट डाउन मीडिया इंडेक्स दो परसेंट डाउन आईटी इंडेक्स 1.71 परसेंट डाउन सबसे कम किर रहे हैं FMCG 0.6 परसेंट तो पूरी ब्रॉडर बेस सेलिंग चल रही है कुछ स्टॉक्स जिनमें बड़ी करेक्शन आ रही है मैटल स अब बाटम फिशिंग तो नहीं किस्कते लेकिन बाटम का बेस कीरियेशन कहीं अब मुझे लग रहा है यह आपको 15 दोस्तों के बाद एक उचाल मिलेगा जहां आपको इसटॉक स्टॉक इपेसिफिक उचाल मिलेगा यहां मेरे साब से जिसकी पोजिशन जिसकी भी मैं कि मार्केट में लॉस्ट बुक नहीं करना क्योंकि मुझे पता है एक बार आपने लॉस्ट बुक कर लिया तो वो लॉस्ट आपके घर चला जाएगा सेकंड तिंग आप दुबारा निबेश नहीं कर पाऊंगे नहीं कर फाहूंगे और कर भी तो दूसरा स्टॉक भी क्रेगी क्योंकि market गिर रही है यहां आप यह देखिए ना अगर आपने मेटल स्टॉक्स में अगर टाटा स्टील का खरीद आया और वो डाउन है तो क्या दूसरे मेटल स्टॉक्स अपने हैं सब डाउन है आपने IT में इंफोसिस खरीद आये इंफोसिस डाउन तो क्यों बाकी IT सब्सक्राइब करें कि अगर मेरे पास एक कमेंट आरे कि मैं नया एकदम फ्रेश मांट मार्केट मैं हूं और मिरको इन्वेस्मेंट की अपॉर्चनिटिस का रोगने चाहिए इसकवरा आइटी स्टॉक्स में आंक बंद करके खरीदना स्टार्ट कर दो कहीं भी खरीद लो आपका बड़ा पैसा बन जाएगा लगबग 30% मिनिमम आप बना ही लोगे हैं से किंट में ग्रोथ है और भारत का एकोनोमी ग्रो करनी है तो सिमेंट स्टॉक्स को उठालो चाहिए उल्ट्रा टैगो या ग्रैसी मों आटो स्टॉक्स में कहीना कि सेक्टर रोटेशन देखन को मिल रही है वहां से आप टू वीलर में हीरो मोटोप या आईशर में से कोई भी ले लो या दौनों ले लो जो आपका दिल करें या अगर फोर वीलर में जाना तो एवी प्ले करना है तो टाटा मोटस अधरवाइस मारूती के साथ रहो ठीक है और आपको मैं FMCG की बात कर IRCTC 100% market share तो इन stocks पे ध्यान रखें बैंकिंग में ICICI bank and HDFC bank इस पे ध्यान रखें तो ये कुछ share से NBFC में HDFC limited बहुत correction हो चुकी है कुछ ऐसे stocks जहां आपको हमेशा ध्यान रखना है खरीदने के लिए and start करिए खरीदना एक बार में नहीं खरीदना दीरे-दीरे खरीदना ह फार्मा में DV11, Sipla इस पे हमेशा बाइंग बना के रखें तो ये stock आपको बड़ा पैसा बना के देंगे जितना समय दो उतना बड़ा पैसा तो market पे मेरा view positive है stock negative चल रहे है market negative चल रहे है लेकिन मैं आपसे एक-दो महीने की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं तो अगले 1-2 साल क बात कर रहा हूं मैं ट्रेडर के लिए बात ही नहीं करता मैं तो investor के लिए बात कर रहा हूं तो यह मेरी पूरी वीडियो मार्केट को लेकर होब आपको समझ में आई भी पसंदी थे हैं thank you so much for watching this video have a great day